Welcome guys मैं तरुण राजपूत आपका welcome करता हूं आपके अपने चैनल में। सो गाइस मैंने देखी मूवी SECTOR 36 नेटफ्लिक्स पर दोस्तों रिलीज़ हुई थी। मैडॉक की प्रोडक्शन है दोस्तों। मैडॉक की आपको पता ही है कि उनकी फ़िल्में आजकल बढ़िया चल रही है, चाहे स्त्री हो टू हो, स्त्री हो या फिर भेड़िया हो। सो अभी आने वाली उनकी रिसेंटली मूवी है जो अभी बता रहे थे आएगी अपकमिंग मूवी रिसेंटली कह दिया स्काई फोर्स। सो दोस्तों मैडॉक वालों की ये भी मूवी है तो SECTOR 36 उसको दोस्तों मैंने देखा। Vikrant Massey, Deepak Dobriyal and Dinesh Vijan. And दोस्तों ये मूवी मेरे को कैसी लगी यही मैं आपके सामने एक्सप्लेन करने वाला हूँ। क्या आप अपनी फैमिली के साथ देख सकते हो, क्या बच्चे देखें इसको कि नहीं देखें, ये सब बातें करूँगा इस वीडियो में। आप प्लीज़ वीडियो में बने रहिए। सो दोस्तों कहानी की अगर बात करूँ, ये आपको तो पहले बता दूँ तेरह सितंबर को ये रिलीज़ की गई नेटफ्लिक्स पर स्ट्रीम की गई। तो पहले मैं आपको बता दूं कि आप लोग इस फिल्म को बच्चों के साथ या फैमिली के साथ ना ही देखें तो बहुत बढ़िया है। सो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि ये फ़िल्म मेरे को कैसी लगी। फ़िल्म का कॉन्सेप्ट ट्रू इवेंट स्टोरी का था जो दिल्ली में या नोएडा में जो हुआ था दोस्तों। कुछ लोग बता रहे नोएडा में था, कुछ लोग बता रहे दिल्ली में। फिल्म में दिल्ली के हिसाब से दिखाया गया है, 2005 का वो टाइम दिखाया गया है, वो सीक्वेंस दिखाया गया है, वो दौरा दिखाया गया है 2005 में कैसे एक इंसान बच्चों को किडनैप करके, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, उनको किडनैप करके उनका मर्डर करके उनको एक छुरे से दांत से काट कर उनके पार्ट्स को बेच रहा है, बच्चों के पार्ट्स को बेच रहा है और उस उनका जो बाकी बचा हुआ है उनको खा जाता है। दोस्तों ये रोल किया है Vikrant Massey ने। सो जिनको हमने इतनी बढ़िया बढ़िया हसीन दिलरुबा और ट्वेल्थ फेल जैसी मूवीज़ में हमने उनको देखा इतना बढ़िया किरदार निभाते हुए, और उन्होंने ये किरदार निभाकर सबको चौंका दिया। सो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म में जो इन्होंने एक मैसेज देना चाहा वो अपनी तरफ से अच्छा था, बट इन्होंने वो चीज़ें डाल दी जो फैमिली और बच्चे ना ही देख सके। सो दोस्तों क्या डाली वो इन्होंने गाली गलोच इतनी की ज़्यादा डाल दी गई है और खून खच्चर इतना दिखा दिया गया है जैसे काट रहा है। तो वो उस हिसाब से मैं कहूँगा आप फैमिली के साथ इस मूवी को अवॉइड ही कीजिए। सो जहाँ दोस्तों इस मूवी का थोड़ा इंटरेस्ट बढ़ने लगता है वहाँ ये कुछ ऐसी चीज़ें कर देते हैं जिसे देखने में मज़ा नहीं आता। सो मैं पर्सनली बताऊँ मूवी में एक्टिंग Vikrant Massey ने बहुत अच्छी की है, बहुत ज़बरदस्त की है, उन्होंने अपने रोल को बखूबी निभाया है। और जहाँ तक बात करूँ एंड क्लाइमैक्स की, सो क्लाइमैक्स इन्होंने बहुत ही गड़बड़ी कर दी है। क्लाइमैक्स मेरे को उतना अच्छा नहीं लगा। उस लड़के को जिसने इसको मारा, बच्चों को मारा, उसको क्या सज़ा मिली, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ये दोस्तों उन्होंने नहीं दिखाया। बाकी मेरी तरफ से फाइव में से थ्री पॉइंट फाइव स्टार। आप अपना टेक बताना और चैनल सब्सक्राइब करके जाना। सो thank you दोस्तों।